दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के Samsung Galaxy M thirty four five G smartphone के अपडेट के बारे में, जो कि इस स्मार्टफोन के अंदर एक नया अपडेट जो है हमें देखने को मिला है। तो क्या अपडेट मिला है, कितने एमबी के अपडेट की फाइल है, पूरा मैं आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन जो है शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा आप लोग, और चैनल को अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, हम यहाँ पे इस स्मार्टफोन के अंदर जो है चेक करते हैं कि इस स्मार्टफोन के अंदर जो है M thirty four five G smartphone के अंदर जो है क्या अपडेट मिला है, कितने एम बी के अपडेट की मिला है। पूरा अपडेट मैं आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दिखाने वाला हूँ कौन सा अपडेट है। तो सिंपली आपको सिंपली अपने इस स्मार्टफोन के फ़ोन के सेटिंग के अंदर आ जाना है। जैसे मैं यहाँ पे फ़ोन के सेटिंग के अंदर आ जाता हूँ, उसके बाद यहाँ पे आपको जाना है जो है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर। इसके अंदर जो है एक Google Play System Update जो है हमें I think देखने को मिला है, जो है फरवरी का। तो यहाँ पे हम जाते हैं सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर। उसके बाद नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे अपडेट्स वाले ऑप्शन में आना है। यहाँ पे देखेंगे आपको Google Play System Update जो है आपको जनवरी का दिखा रहा है। तो सिंपली आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, Google Play System Update, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे चेक करना है। तो देखते हैं कि इस स्मार्टफोन को अपडेट देखने को मिला है कि नहीं मिला है। तो यहाँ पे फाइनली देख सकते हैं इस स्मार्टफोन के लिए एक नया अपडेट देखने को मिल जाता है, Google Play System Update. और इसकी अपडेट की फाइल की बात करते हैं तो इसकी अपडेट की फाइल है नाइन एम बी की, और ये जो है गूगल की तरफ से आता है सिक्योरिटी अपडेट, जो कि इसे आपको सिंपली यहाँ से डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे ही डाउनलोड एंड इंस्टॉल हो जाएगा आपको सिंपली अपने इस फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है। आपका जो है अपने आपके फ़ोन में जो है अपडेट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट हो रहा है, थोड़ी देर में जो है मतलब ये डाउनलोड हो रहा है और इसे हम जो है अपडेट कर लेंगे तुरंत। थोड़ी देर में जो है ये अपने फ़ोन में जो है आपको अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे तो हम इसको डाउनलोड होने देते हैं और रिस्टार्ट करते हैं फ़ोन को। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है रिस्टार्ट नाउ आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पे रिस्टार्ट करूँगा मेरा फ़ोन जो है रिस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा, देख सकते हैं। तो आप भी अपने फ़ोन को रिस्टार्ट कर लीजिएगा और अपडेट नहीं किया तो अपडेट कर लीजिएगा। इस अपडेट को अपडेट करना जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ज़रूरी होता है, तो आप भी अपडेट कर लीजिएगा। देखिए रिस्टार्ट हो चुका है, तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा।